मागी पूर्णिमा की आप सभी को सुभ कामना है आज 23 फरवरी को भी पूर्णिमाशी है कल 24 फरवरी को भी पूर्णिमाशी है अलग-अलग छेत्रों में अलग-अलग दिन जो है बरत किया जा रहा है दोनों दिन पूर्णिमाती थी ब्यापते है तो देर रातरी तक आप सभ को अपने घर में रोग मुक्ति संकट कटे इसके लिए एक सरल सा कारे करना है ताकि सुक सम्रद्धी हो धन संपदा का वर्दान मिले और जीवन में खुशियां बनी रहे देर न करते हुए सुरू करते हैं आपसे अनुरोध है कमें मातरानी और महादेव के कोई सुन्दर नाम चैनल पर नए हैं तो लाइक करें शेयर करें सस्क्राइब करें देर ना करते हुए सुरू करते हैं घर के दरवाजे पर आप सभी को यह उपाय करना है पूर्णी मा की रात को गुरुजी कहते हैं अपने उपर से स्वयम उतार कर आप सभी को इसे बहते हुए पानी में प्र प्रवाहित कर रही हूँ आप मंदीर के जो मंदीर प्रांगर होता है वहां नल लगा हुआ होता है या कहीं आसपास जल है तो वहां पर आपको प्रवाहित कर देना है वह वस्तु है पीपल का पत्ता जिसके उपर आपको चावल रखने है ठीक है इस्क्रीन पर आप देख पा है ही चंद्रमा मन का कारक है और उनकी वस्तु होती है सफेद रंकी तो चावल उसी से संबंध रखता है तो आपको लेना है एक पीपल का पत्ता गुरुजी कहते हैं सो ब्राम्भनों की साक्षी कराता है इस उपाई को गुरुजी के मुक्त से भी आप सुन सकते हैं आप पू पत्ता जो है उतारा करने में घंडित हो जाएगा फिर उससे क्या होगा कि आपका पूरा जो उपाय है जो संपूर्ण नियम के तहट आपको करना है आधा धूरा रह जाएगा तो ऐसी स्थिती में थोड़ा सा ऐसा पीपल का पत्ता लाईएगा तोड़िएगा या गिरा जो कि पूर्ण रूप से थोड़ा सा पक्किस वरूप में हुआ अर्था कर्ड़ा पत्ता आपको लेकर आना है ले आए अब सांज के समय यह काम करें ठीक है साम को समय करना है और पूरी रात जो है घर के दरवाजे पर आप सभी को यह चावल रखकर छोड़ देना है आप स सब कहें रोग मुक्ति है या प्रतियोगी परिक्षा टांसफर की बाद संतान विवा की बाद धन संपदा भाग्योदय नहीं होता है या वाड़ी में मिठास नहीं है जो व्यक्ति क्रोधी है संकट से परेशान है उन सभी के लिए यह कारिक किया जा सकता है सबसे पहले कितनी बार उतारा करना है परन्तु आप चाहें हमेशा गुरुजी के जो उपाय होते हैं उनमें 21 बार बताते हैं गुरु आप 21 बार भी गुरुजी के कहें अनुसार कर सकते हैं नहीं तो 7 बार भी उतारा किया जा सकता है तो उस ब्यक्ति के उपर से आपको उतारा कर लेन साथ के साथ यह भी बताते हुए चलों कि चावल पूर्ण आवस्था में होने चाहिए अर्थात खंडित ना हो इस बात का भी ध्यान रखे अब पूर्ण आवस्था में चावल हो और कोई व्यक्ति परेशान है तो उसके उपर से आपको एंटी क्लॉक अर्थात उल्टी जिरा देंगे जो है पैर की ठोकर लग सकती है किसी कोटोरी के उपर या किसी प्लेट के उपर ऐसा कीजिएगा कि इस जो है जो पीपल के पत्ते के उपर चावल है उन्हें रख दीजिए ठीक है रख दिया अपरशनाद हैं कि घर के बिलकुल बाहर दर्वाजी पर रखना ह वहां रखेंगे तो कोई इसे उठा ले जाएगा कोई चिडिया कबूतर स्वान इत्यादी अर्थतकुत्ता इत्यादी से गिरा जाएगा वन्यजीव जन्तु तो ऐसी इस्तिती में आप अपने घर के दर्वाजी के किस साइट रखना है यह भी जरूर से जानने योग्य ब अब सुबह हो गई पूर्णिमा की सुबह राद भर इसे रखकर छोड़ना है पूर्णिमा की सुबह गुरुजी कहता है इसे नेत्रों से लगा दीजे अर्था नैनों से लगा लीजे इसे सूंग लीजे थोड़ा सा इसको सूंगना है थोड़ा नेत्रों से लगाना है फि किसी मंदिर के प्रांगण में कोई नल लगा हुआ होता है तो वहां पर आप इसे विसर्जित करकर आजए यह प्रार्थना करें कि मेरे सरी से जो रोग है परेशानिया है मेरा भाग्योदय नहीं हो रहा है वह सब कस्ट पीड़ा मिठ जाए और काम ना सिद्ध हो जाए यह प बताय गया है उससे पहले भी पूर्णिमा का विशेश उपाय बताय गया है किर्पिया करने का प्रयत्न करें भाग्य बदलेगा स्वभाग्य में व्रध्धी होगी कस्ट संकट सदासर वदा के लिए कटने आरंभ हो जाएंगे तो करकी देखिएगा लाब आपको मिल नहीं है तो प्रधम उपाय आपको यह करना है दूसरा आप सभी को आवश्यक रूप से दीपक का उपाय करना है देखिए पूर्णिमाति थी है दीपक का उपाय कैसे भूला जा सकता है साल की सबसे बड़ी पूर्णिमा इसे कहा जाता है जो कि स्वभाग्य में ब्रध्धी करती है कस्ट संकट पीडा का नाश करती है तो आप सभी को सबसे पहले आवश्यक रूप से आज जो है मा लक्षमी के नाम का आज वैसे भी जो है सुक्रवार है कल भी सनिवार है पूर्णी माति थी है किसी भी दिन करते हैं तो लाब आपको होता ही है तो आप सभी को क्या करना है एक चार मुखा दीपक, मा अस्ट लक्षमी का ध्यान करते हुए, ठीक है, चार बत्ती उसमें हो जहाँ पर भी आप माता लक्षमी और गड़े जी महराज और साथी स्रीहरी विश्णु सत्ति नारयन भगवान का पूजन करते हैं, वहाँ पर आपको चार मुखी दीपक बनाना है, ठीक है, आटे का दीपक हो तो सरवोतब है, नहीं तो माटी का ले सकते हैं, उसमें एक चुटकी हल्दी डालिएगा, क्योंकि स्रीहरी विश्णु और मा लक्षमी को बहुत अधीक प्रिये हैं, हल्दी और हल्दी सौभाग्य में ब्रधी करता है, खुशियों के भंडार घर में भरने में सहायक होता है, तो आप सभी को क्या करना है, घर के जो मंदीर है वहाँ पर मा अस्ट लक्षमी का ध्यान करते हुए, चाहें तो इसमें कलावा अर्थात लाल बाती का भी प्रियोग कर सकते हैं, क्योंकि लाल रं आगे में इसे ब्रधी होगी, कस्ट संकट पिडा का नाश होगा, घी का ही यह दीपक लगेगा, साथ के साथ आप पूर्णी माति थी पर मातुलसी के आगे दीपक लगाएं, अन पूर्णा महार अश्वई भर में वास करती हैं, वहां दीपक लगाएं, स्रीहरी सुख पराप्त करता है, इससे पहले चैनल पर आपसे अनुरोध है, उन वीडियो को देखकर अपना जीवन सार्थक करें, बहुत सरल उपाय है जो आपको रोग मुक्ति देंगे, कस्ट पीडा का भी शमन करेंगे, पूर्ण माशी का ब्रध साधरन नहीं है, मन मस्तिस्क को पूर्ण रूप से सुन्दर सरूप में यह विक्सित करता है, और कस्ट काटता है, आज के दिन एक समय का भोजन पंडित ब्रामर जी को दान कीजिएगा, आज घर में खीर का भोग लगा कर, मालक्षमी के आगे आपको समर्पित करना है, महादेव को भोग लगाने है, फिर हारी वेशनों स्री, सिवाए नमस्तु ब्राइब